इस कक्षा में हम केवल उन प्रश्नों की चर्चा करेंगे जो अक्सर पढ़ने के बाद भी आप गलत कर देते हैं। हम जो जो पढ़ाए थे उन्हीं उन्हीं प्रश्नों को अपनी कम्युनिटी पोस्ट में प्रश्न डलवाया गया था कि जरा रियलिटी चेक करें कि जो लोग पढ़ रहे हैं वो कितना मेहनत से पढ़ रहे हैं, कितने ध्यान से पढ़ रहे हैं। तो देखने में ये आया कि जिस विषय को पढ़ाया गया उसी विषय पर वोटिंग कराई गई, कम्युनिटी पोस्ट डलवाई गई, चार विकल्प लिखे गए, प्रश्न बनाया गया, इसके बाद भी बड़ी मात्रा में लोगों ने गलत किया। तो भाई या तो आपने पढ़ा नहीं, और या तो पढ़ा है तो फिर समझा नहीं, और समझे हैं तो इस प्रकार की गलती कैसे हो जा रही है। तो अभी उन्हीं पोस्टों की चर्चा हम करेंगे जो प्रश्न आपको पढ़ाने के बाद जहां से प्रश्न किया गया था, जो नहीं पढ़ाया गया उसकी तो कोई चर्चा ही नहीं। जिनको लाइव क्लास में 12 बजे से पढ़ाया गया और आप सबने पढ़ा, इसके बाद भी गलत किए। ऐसा भी हो सकता है कि भाई आप ये कह सकते हैं कि सर हमने नहीं पढ़ा था, तो नहीं पढ़ा था तो इसका मतलब ये हुआ कि जो लोग कंपटीशन दे रहे हैं उनमें एक बड़ी संख्या भीड़ बढ़ाने वाली है, सफल होने वाली नहीं है। यद्यपि बहुत सारे प्रश्नों को आपने सही भी हल किया है, पर कुछ सामान्य प्रश्नों की आपने जबरदस्त गलती की है। और इससे एक बात और क्लियर होती है कि जिधर मेजोरिटी हो वो प्रश्न सही ही होगा, ये जरूरी नहीं है। बहुत सारे, चूंकि ये तो सब कुछ बोलता है, तो मैं प्रश्न ले लूं। एक दिन पहले ही यह प्रश्न डाला गया था, संस्कृत गंगा प्रश्नोत्तरी 7 मई का यह प्रश्न है। शाम 7 बजे प्रतिदिन, शाम को 7 बजे प्रतिदिन एक प्रश्न आपको दिया जाता है, जो पढ़ाया जाता है उसी से जुड़ा हुआ वो प्रश्न होता है। तो पूछा गया था वकारस्य उच्चारण स्थानम किम, तो 93% लोगों ने कहा था दंतोष्ठम। तो ये सही है, वकारस्य दंतोष्ठम, ये तो आपने सही किया था। लगभग 10,000 लोगों ने वोटिंग की। ये यहां दिखा रहा है कि 10,000 वोट किए लोग, 660 लोगों ने लाइक किया, 50 लोगों ने कमेंट लिखे, पर 1% लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने उच्चारण स्थान मूर्धा लगाया, 2% लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने उच्चारण स्थान कंठतालु लगाया, 4% लोग हैं जिन्होंने कंठोष्ठम लगाया, फिर भी 93% लोगों ने उत्तर सही किया और उत्तर यही सही है। ये तो सही है, वकार से दंतोष्ठम उच्चारण स्थान पढ़ाया गया था, वा का उच्चारण स्थान पूछा गया, आप सबने सही किया। पर ये जो बाकी लोग हैं 7% लोग, वो लोग ये कैसे लगा दिए, ये एक बार वो विचार करेंगे अपना। अब देखिए वही चीज है, वकारस्य उच्चारण स्थानम वाला सवाल आपने किया। इसके बाद एक बार ये पूछा गया था, 10 दिन पहले ये पूछा गया था आपसे कि कस्य युग्म वर्णस्य सवर्ण संज्ञा भवति, कस्य युग्म वर्णस्य सवर्ण संज्ञा भवति, ई और ए की सवर्ण संज्ञा होती है कि नहीं होती है, तो भी 4% लोगों ने कहा कि हाँ ई और ए की सवर्ण संज्ञा होती है। देखिए ई का उच्चारण स्थान तालु है, ए का उच्चारण स्थान कंठ तालु है। यद्यपि दोनों का आभ्यंतर प्रयत्न समान है पर उच्चारण स्थान थोड़ा सा अलग है, इसलिए ये उत्तर गलत है।
ए और आई की सवर्ण संज्ञा नौ प्रतिशत लोगों के आधार पर यह है कि भाई ए आई की होती है, जबकि ये आपको अलग से बताया गया था सवर्ण संज्ञा के संदर्भ में कि पाणिनि को ए और आई, ओ और औ इन वर्णों की सवर्ण संज्ञा अभीष्ट नहीं है। तो ध्यान रखिएगा, इसीलिए पूछा भी गया था, तो यह भी नौ प्रतिशत लोग यहाँ भी गलत हैं। ओ और ओ की भी सवर्ण संज्ञा नहीं होगी, यह स्पेशली आपको बताया गया था, ए आई और ओ औ सवर्ण संज्ञक नहीं है। तेईस हजार लोगों ने वोट किया था, नौ सौ बत्तीस लोगों ने लाइक किया, चौंतीस लोगों ने कमेंट लिखा, चार प्रतिशत लोग यहाँ गलत हैं, नौ प्रतिशत लोग भी गलत हैं, चार प्रतिशत, ये चौरासी प्रतिशत लोगों ने का और अंगा, चूंकि ये दोनों अकुह विसर्जनीय नाम कंठा से, कंठ से उच्चरित हो रहे हैं और का और अंगा दोनों पृष्ठ वर्ण है, यानी आभ्यंतर प्रयत्न और उच्चारण स्थान जिनका समान हो वही वर्ण तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम से सवर्ण होते हैं। तो तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम का नियम ई और ए पर फॉलो नहीं, फॉलो नहीं हो पा रहा है, चूंकि एक ई केवल इचुएशानाम तालु से उच्चरित है और ए, ए दैतो कंठ तालु है, तो ए में कंठ उच्चारण स्थान ज्यादा है, कंठ वाला उच्चारण स्थान ए में ज्यादा है। ए, ए, आई, ए दैतो कंठ तालु से ये उच्चारण स्थान समान तो है और इनका आभ्यंतर प्रयत्न भी समान है, विवृतम स्वराणाम, स्वर होने के कारण ये सब विवृत भी हैं, पर ए आई और ओ औ इसीलिए स्पेशली इसमें पूछा गया था कि आप यदि कंफ्यूजन है तो कंफ्यूजन दूर करिए। पाणिनि भैमी व्याख्याकार ने भी लिखा और सभी विद्वानों ने कि ए ओंग और ऐ औच को माहेश्वर सूत्रों में ए और ऐ लिखा गया, ओ और औ को भी अलग से गिना गया। इसका मतलब पाणिनि को ए आई की और ओ औ की सवर्ण संज्ञा अभीष्ट नहीं है, यद्यपि उच्चारण स्थान और आभ्यंतर प्रयत्न समान है तो भी। तो क्लियर रहिएगा, केवल का और अंगा ही इसमें सही उत्तर होगा, बाकी उत्तर गलत है। ये चार दिन पहले आपसे पूछा गया था कि संस्कृत गंगा द्वारा प्रकाशित पुस्तक प्रवेशार्थी एक पुस्तक प्रकाशित हुई, इसमें विश्वविद्यालयों की विगत प्रवेश परीक्षाओं के हल प्रश्न पत्र हैं, तो ये तो आपने सही लगाया है। जेएनयू, डीयू, एयू, बीएचयू के सभी एमए और पीएचडी में जो लोग प्रवेश पाना चाहते हैं उनके पुराने पेपर का हल है प्रवेशार्थी। प्रवेशार्थी का मतलब हुआ प्रवेश करने का इच्छुक। तो जो आदमी बीएचयू, एयू, जेएनयू, डीयू में एमए या पीएचडी में एंट्रेंस देना चाहते हैं उनको यदि पुराना पेपर चाहिए तो आप प्रवेशार्थी देख सकते हैं। ये तो केवल ऐसे ही पोल कराया गया था आपसे। अब ये ये सवाल पढ़िए, संयोग संज्ञा केशाम भवती, बारह दिन पहले आपसे पूछा गया था। अब इस पे बड़ी मजेदार बात है, संयोग संज्ञा आपने पढ़ा था कि हलो नंतराह, हलो नंतराह संयोगः, यही सूत्र है ना।
हलो, हल यदि अनंतर हो, माने बाधा रहित हो, तो संयोग संज्ञा होती है। हलो अनंतरा संयोग, इसका मतलब एक हल दूसरे हल का से संयुक्त होता है, उन दोनों हलों की परस्पर संयोग संज्ञा मानी गई है, सूत्र यही कह रहा है। यदि बीच में कोई अच या स्वर ना आए तो, तो अच का व्यवधान ना हो, स्वर बीच में ना आए, तो यह हम लोगों ने पढ़ा था, जैसे आप उदाहरण भी दिया गया था कि मान लो अग्नि ही है, तो अग्नि में गा और ना की संयोग संज्ञा होगी, क्योंकि गा और ना के बीच में कोई अच नहीं है, कोई स्वर नहीं है। तो हलोनंतरा संयोगा पढ़ाने के बाद यह सवाल आपसे पूछा गया था, जिसमें 75% लोगों ने स्वर वर्णा नाम लिखा है, जो कि यह उत्तर सरासर गलत है। देखिए, इसका मतलब 75% लोग नहीं समझे संयोग संज्ञा। संयोग संज्ञा 75% लोगों ने गलत किया, इसीलिए देखिए इसका थंबनेल बनाया गया है कि अक्सर जो प्रश्न हम गलत कर देते हैं तो फिर से नोट कर लीजिए। संयोग संज्ञा हलोनंतराह संयोगा से हल वर्णों की होती है, यानी व्यंजन वर्णों की होती है, तो उत्तर व्यंजन वर्णानाम अथवा हलाम, मान लो विकल्प में व्यंजन वर्णानाम ना लिखा हो तो इस हल को षष्ठी बहुवचन में हलाम कर देंगे। तो 18% लोगों ने केवल सही उत्तर दिया है, बाकी 75% लोग स्वर लगा रहे हैं, केवल अचाम में 2% लोग लगा रहे हैं और स्वर व्यंजन दोनों वर्णों में 5% लोग लगा रहे हैं। 18,000 लोगों ने वोट किया इसमें, यानी 18,000 लोगों ने आंसर दिया है। अब आप समझें, इसमें जो भी संस्कृत के विद्यार्थी हैं और संयोग संज्ञा पढ़ाने के बाद यह प्रश्न पूछा गया था आपसे। आप संस्कृत गंगा का जब यूट्यूब चैनल खोलेंगे तो रोज शाम को 7 बजे आपको एक प्रश्न ऐसा दिया जाता है जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हो और छात्रों में कंफ्यूजन हो, माने आप जिन प्रश्नों पर कंफ्यूज होते हैं, यदि कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन दूर हो जाएंगे तब तो नॉर्मल क्वेश्चन आप कर ही लेंगे। नॉर्मल क्वेश्चन करना कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे ये हम पूछ लेते कि भैया संयोग संज्ञा करने वाला सूत्र कौन है, तो सब मार देते हलोनंतरा संयोगा। या ये पूछ लेते कि हलोनंतराह संयोगा यह सूत्र कौन सी संज्ञा करता है, तो तब भी आप संयोग संज्ञा मार देते। थोड़ा सा इसमें ट्विस्ट ये है कि पूछा गया कि संयोग संज्ञा केशाम वर्णानाम भवति, अर्थ ये हो गया कि संयोग संज्ञा किन वर्णों की होती है। तो हमारे यहाँ स्वर और व्यंजन दो प्रकार के वर्ण हैं। तो हलोनंतरा संयोगा कहता है हल यदि अनंतर हो, माने हल यदि स्वर रहित हो, एक हल के बाद दूसरे हल के बीच में कोई स्वर ना हो, कोई अच का व्यवधान ना हो, तो वो दोनों या दो से अधिक जितने भी हल वर्ण होंगे, व्यंजन वर्ण होंगे, वो सब परस्पर संयोग कहे जाएंगे कि भैया इनका संयोग हुआ।
ये आपको बहुत अच्छे से बताया गया, नहीं आप समझे हैं तो एक बार आपको संयोग संज्ञा वाला वीडियो देख लेना चाहिए। mishionrajasthan में बहुत सारी वीडियो आपको यूट्यूब में फ्री है और बहुत सारी वीडियोज यहाँ 12 से जो क्लास चलती है प्रतिदिन लाइव चलती है। बहुत सारे लोग पूछे कि सर 12 बजे वाली क्लास बंद हो गई? नहीं, बंद नहीं हुई, आप 12 बजे उपस्थित नहीं हो रहे। 12 बजे आप उपस्थित होइए, देखिए 12 बजे क्लास आपको मिलती है। अब उसके बाद वो ऐप में डाल दी जाती है, इसलिए आपको यूट्यूब में पब्लिक नहीं रहती। सारी वीडियो यूट्यूब में पब्लिक नहीं है, पर यह तो सही है कि प्रतिदिन संडे छोड़कर, रविवार को छोड़कर प्रतिदिन क्लास चलती है। 12 बजे आप आइए तो सही, 12 बजे आप उपस्थित होइए। यूट्यूब चैनल संस्कृत गंगा पर प्रतिदिन चलती है। मैं आपको आज ये बताने आया हूं कि पढ़ाने के बाद भी 75% लोग, 75% लोग नहीं बल्कि 75, 5, 80, 2, 82% लोग गलत हैं। इसका मतलब यही सफलता का भी रेशियो होगा। अच्छा, मैं आपको इसलिए कहता हूं कि देखिए 2-4 प्रश्न ही होते हैं जो आपको सफलता और असफलता में अंतर करते हैं। बाकी 150 प्रश्न जो आएंगे तो उसमें 100 प्रश्न तो ऐसे होंगे कि सब करेगा, उसमें आप भी करेंगे वो भी करेंगे, तो वहां से मेरिट नहीं बनती। मेरिट 2, 4, 6, 10 प्रश्न ही बनाते हैं, और यदि वही प्रश्न आप गलत कर रहे हैं तो इसका मतलब आप मेरिट से बाहर हो रहे हैं। तो भरे, मान लो 1 लाख लोग फार्म भरेंगे तो केवल 18,000 लोग सही उत्तर दे रहे हैं, आप ऐसा समझें। प्रतिशत का मतलब यही हुआ ना कि मान लो 100 लोग फार्म भरें, वैसे तो 1800 पद हैं संस्कृत में, पर हम मान लेते हैं कि 1 लाख लोग फार्म भरेंगे, मान लेते हैं भरेंगे नहीं इतने लोग, पर 1 लाख लोग फार्म भरेंगे तो केवल 18,000 लोग फाइट में है, बाकी सब लल्लू लाल है। तो भैया कोई चीज को पढ़िए, क्या किस प्रकार से प्रश्न बन सकते हैं, हमें कितनी गहराई से उसको समझना है, ये ध्यान रखिएगा। बहुत हल्के में लेके मत चलिए। इस प्रश्न को विशेष रूप से हमें दिखाना था, कोई बहुत बड़ी बात नहीं पूछी थी। यदि आप हलोनंतरा संयोगा पढ़े थे, 12 दिन पहले का प्रश्न है, अब तक 18,000 लोगों ने वोट किया और 18,000 लोगों में केवल व्यंजन वर्णों पे 18% लोग हैं। इसका मतलब कितने लोग सही उत्तर दिए भैया? अब हमारा मैथ तो कमजोर है, आप देख लीजिएगा 799 लोग इसमें लाइक किए हैं। ये भी 12 दिन पहले का प्रश्न है, उपधमानीय वर्णस्य उच्चारण स्थानम किम। तो चलो यहाँ कंठा तो दो लोग, दो परसेंट लोग लगाए, वो तो जीवा मूल भी 9% लोग लगाए, नासिका भी 1% लोग लगाए, ओष्ठौ तो उपधमानीय, आप उपउपधमानीय नाम ओष्ठौ, यही उत्तर सही होगा। 26,000 लोगों ने किया, ये एकदम सरल सवाल था। यहाँ तो आप सही है, 88% लोग सही हैं और 88% लोगों ने सही जवाब दिया, फिर भी 12% लोगों ने उत्तर गलत दिया। कोई बात नहीं, वो तो हल्के में इसे कुछ भी मार देते हैं। कुछ लोग तो ऐसे आते हैं, प्रश्न दिखा तो अकड़म बकड़म बम्बे पो करके कुछ छू लेते हैं। पढ़ के दिया करिए उत्तर।
समझ के दिया करिए, क्योंकि ये वो प्रश्न है, ये शुरुआत में प्रश्न पूछे गए थे इसलिए सरल सरल पूछे गए, अब मतलब आते भी इसी प्रकार के हैं। तो छब्बीस हजार लोगों ने इस प्रश्न को हल किया था। आपने एक सूत्र पढ़ा होगा उच्चारण स्थान में, उपुपधमानीया नाम ओष्ठौ, उ और पवर्ग और उपधमानी, उपधमानी ये वर्ण है, आप पढ़े होंगे, पा और फा के पहले आधे विसर्ग जैसा, पफाभ्याम प्रागर्ध विसर्ग सदृशौ उपधमानी, तो उपधमानीय है, तो ये उपधमानी का चिन्ह है। एक वर्ण ये गिना जाएगा। मैंने आपसे कहा था कि केवल इस चिन्ह की गिनती करते हैं, तो पा और फा ये दो उपधमानी है, ऐसा नहीं कहना है। पा के पहले जो चिन्ह है वो उपधमानी है और वो एक है, इसलिए उपधमानी वर्ण एक होता है, जीवामूली वर्ण भी एक होता है ना। तो उपधमानी वर्ण से उच्चारण स्थान पूछेगा तो आपको ओष्ठव लिखना है। ओष्ठव इसलिए कि एक ऊपर का होठ एक नीचे का होठ, तो द्विवचनांत हो गया ना। अब यह प्रश्न पूछा गया था, संस्कृत गंगा की कम्युनिटी पोस्ट डाली गई थी, ग्यारह घंटे पहले का यह सवाल था। देखिए इधर फिर हम डेट भी लिखाने लगे। संस्कृत गंगा प्रश्नोत्तरी तीन, आठ मई बाईस रविवार को शाम सात बजे आपने इसको किया और साढ़े छह हजार लोगों ने भी वोट किया है। ये इसमें ग्यारह घंटे पहले ये पोस्ट डाली गई कि ऊष्म वर्णानाम समुचित क्रमः का, ध्यान से सुनना, समुचित क्रम पूछा गया था ऊष्म वर्णों का। बड़ी सावधानी से आपने लगाया है, शासा शाहा शाशा हा शा, ये हा शा सा शा, इसको तो किसी ने नहीं लगाया। शाखा शाहा, देखिए शक्सर हमारे यहाँ है, सूत्र है श श सर और हल, तो सल बनता है ये सा से लेके ला तक, तो सही क्रम होगा शा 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 और हा। तो ये शा शा सा हा, यही बानवे प्रतिशत लोगों ने सही किया है। ये तो बहुत सही बात है कि आपने इसमें सही क्रम लगाया है। इसी प्रकार एक सवाल और आपसे बन सकता है, अंतस्थ वर्णानाम समुचित क्रम का। हो सकता है अगली बार ये भी सवाल आए, भी हम उत्तर नहीं बताएंगे इसका, जब आप पोस्ट में जाएंगे। संस्कृत गंगा यूट्यूब चैनल का कम्युनिटी पोस्ट है ये, यदि आप इसको हल करेंगे प्रतिदिन शाम को सात बजे आपको अवश्य मिलेगा। पूरी कोशिश रहती है कि एक प्रश्न आपको ऐसा जो आपकी परीक्षा से जुड़ा हो और यहाँ पर पढ़ाया जा चुका हो, पढ़ाने के बाद ही प्रश्न करते हैं ताकि आप ये ना कह पाए सर ये तो हम पढ़े ही नहीं थे। तो ऊष्म वर्ण होते हैं श श स ह। साढ़े छह हजार लोगों में से बानवे प्रतिशत लोगों ने सही उत्तर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। आगे देखिए, तेरह दिन पहले की ये पोस्ट है। तेरह दिन पहले उदात्तादि संज्ञा केशाम भवति, उदात्तादि संज्ञा केशाम भवति, देखना बहुत मजेदार, सोलह हजार लोगों ने वोट किया है इसमें, अंठावन लोगों ने कमेंट लिखे हैं, सात सौ तेईस लोगों ने लाइक किया है। उदात्तादि संज्ञा केशाम भवति, देखिए उदात्त, अनुदात्त और स्वरित, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित।
ये संज्ञाएं केवल और केवल अचाम माने स्वरों की होती हैं। क्यों गुरुजी? स्वरों की होती हैं। तो उत्तर तो है इसका ये सही वाला 20 प्रतिशत। आप देखिए 75% लोगों ने लगाया है उभयोः, और किसी के नहीं होती, उदात्तादि संज्ञा किसी के नहीं होती, ऐसा भी बोलने वाले 2% लोग हैं, और केवल हलों की होती है ये बोलने वाले 4% लोग हैं, और जो सही है उसको बोलने वाले केवल 20% लोग हैं। उदात्तादि संज्ञा वेदों में उच्चैर उदात्ता नीचैर अनुदात्ता समाहार स्वरिता, ये पाणिनि ने लिखे हैं सूत्र, और ये पढ़ाया भी जा चुका है, और ये कई बार उस वीडियो को फिर से देख लीजिएगा जिसमें बताया गया कि भैया उदात्तादि संज्ञा केवल स्वरों की होती है, अचों की होती है। अचाम यानी स्वराणाम, अचाम कहिए या तो स्वरों की होती है। तो इस सही उत्तर को लिखने वाले, बताने वाले लोग केवल 20% हैं, यानी 80% लोगों ने गलत जवाब दिया है। 80% लोगों ने गलत जवाब दिया है। आप देखिए 75 और 4 79, वो 75 76 70 अठारह, हाँ, और दो, मोटा मोटा करें, अभी इसमें परसेंटेज जैसे जैसे लोग देते हैं वैसे वैसे परसेंटेज आता है। तो उभयो वाला जो विकल्प आपने सही मारा है, आप मतलब कि ज्यादातर मेजोरिटी ने 75% ये कहा है कि उदात्त आदि संज्ञा हल वर्णों की और स्वर वर्णों की दोनों की होती है। उभयो का मतलब यही हुआ कि भाई हल और अच माने व्यंजन और स्वर दोनों की होती है। ये एकदम गलत आंसर है, ये भी गलत आंसर है, ये भी गलत आंसर है, यही आंसर सही है। और जो सही आंसर है उसमें केवल 20% लोगों ने टिक किया है। आप इससे समझिए कि 16,000 लोगों में से केवल 20% लोग सही उत्तर दे रहे हैं। तभी थंबनेल में ये लिखवाना पड़ा हमें कि अक्सर वे प्रश्न जो आप गलत कर देते हैं, ये उन प्रश्नों की चर्चा बहुत सही भी आपने किया, उसके लिए धन्यवाद है आपको, लेकिन भैया उदात्तादि संज्ञा स्वरों की होती, इसमें इतना पहाड़ा तो नहीं था कि आप इतना गलत करें। तो आपके सामने आपका रिजल्ट है, और ये झूठ नहीं बोलता भैया, ये तो यूट्यूब में जो आपने टिक किया है वही बता रहा है, ये कोई हम अपने से डाटा नहीं पेश कर रहे हैं। ये तो यूट्यूब में आप गए हैं और वहां पर क्लिक किया है, प्रश्न आया है। शाम 7 बजे प्रतिदिन आप वोट किया करिए, शाम 7 बजे इस प्रकार के प्रश्न आपको खोज खाज के दिए जाएंगे जो आपकी परीक्षा में आपको परेशान कर सकते हैं। तो भैया यहीं पर जो परेशानी हो हो जाए, बाद में दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए एक और मजेदार प्रश्न, कयोः वर्णयोः सवर्ण संज्ञा ना भवति।
पूछा गया था किन दो वर्णों की सवर्ण संज्ञा नहीं होती है। ग्यारह दिन पहले आपसे यह सवाल किया गया था, ग्यारह दिन पहले उन्नीस हजार लोगों ने उत्तर दिया है, सात सौ चालीस लोगों को यह प्रश्न अच्छा लगा है और संतावन लोगों ने नीचे कमेंट्स भी लिखे हैं। पर बड़ा दुर्भाग्य है झा जी, इसमें बिहारी ज्यादा हैं, राजस्थानियों ने जो उत्तर दिया है, हमारे उत्तर प्रदेश के सभी साथी संस्कृत वाले, तो वो लिखते हैं कि कयोः वर्णयोः सवर्ण संज्ञा न भवति, तो इकहत्तर प्रतिशत लोगों ने लिखा कि आ और आ की सवर्ण संज्ञा नहीं होती, जबकि अकुह विसर्जनीया नाम कंठा से आ और आ का उच्चारण स्थान समान है और विवृतम स्वराणाम से आभ्यंतर प्रयत्न भी विवृत है, तो आ और आ ये परस्पर सवर्णी है। यहाँ पूछ रहा है कि सवर्ण संज्ञा ना भवती, उ और उ की भी ओष्ठौ उच्चारण स्थान है दोनों का और विवृत आभ्यंतर प्रयत्न है, इसलिए इसकी भी सवर्ण संज्ञा होती है, इसकी भी सवर्ण संज्ञा होती है, ई और ई की भी सवर्ण संज्ञा होती है। उत्तर तो था ये वाला ए और आई, ये सही उत्तर था, ये राइट आंसर देने वाले केवल इक्कीस प्रतिशत लोग हैं। इसका मतलब परीक्षा में इक्कीस प्रतिशत लोग ये सवाल आता तो सही करते, बाकी मेजोरिटी गलत कर रही है। अब इससे ये पता चलता है कि सफलता का रेशियो यही रहता है, बाकी लोग तो अकड़म बकड़म बम्बे पो एक दो तीन चार मार दो भगवान का नाम लेके, तो भगवान तुम्हारी लेखनी लेकर के सही उत्तर लगाने तो नहीं जाएगा, चाहे आप हनुमान जी के लड्डू चढ़ाओ और चाहे ना चढ़ाओ। लोग कह देते हैं भगवान हमारा गलत कर दिया, पढ़बो तुम नहीं, अब बाकी जब गलत हो जाए तो भगवान को दोष देते हैं, कहें कि आज हम लड्डू न चढ़ाओ, सरस्वती कहो या कुंदेंदु तुषार हार धवला नहीं करेंगे। तो भैया आप देख लो, कयो वर्णयो किन दो वर्णों की सवर्ण संज्ञा ना भवती, इसलिए सवाल तीन बार पढ़ा जाता है, तीन बार पढ़ के उत्तर दीजिए, ये वाला सही उत्तर है। ए और ऐ इनकी परस्पर सवर्ण संज्ञा नहीं होती। ये जब आपको तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम पढ़ाया गया था, वीडियो पड़ी है यूट्यूब में, एक बार और देख लीजिए। सवर्ण संज्ञा पढ़ाई गई है, संस्कृत गंगा यूट्यूब चैनल पे पड़ा है वो वीडियो, आप एक बार देख लें और तब आपको क्लियर होगा कि ए और ऐ की, ओ और औ की पाणिनि को सवर्ण संज्ञा अभीष्ट नहीं है। ए ओंग में ए और ऐ औच में ऐ, यानी ए और ऐ को उन्होंने अपने सूत्रों में अलग अलग स्थान दिया है और ए ओंग में ओ को और ऐ औच में औ भी गिना है, जबकि आप देखें अयुण में केवल आ गिने हैं, बड़ा आ नहीं है, और अयुण में उ भी है लेकिन बड़ा उ नहीं है, अयुण में ई भी है लेकिन बड़ी ई नहीं है। क्योंकि अयुण का जो आ है वो अपने सवर्ण संज्ञा वाले सभी अट्ठारह प्रकार के आ का बोध कराता है।
तो यहाँ इस आ से ही इस बड़े आ का बोध हो गया, इस ऊ से ही बड़े ऊ का भी बोध हो गया, इस ई से बड़ी ई का बोध हो गया, चूंकि आ और आ दोनों का उच्चारण स्थान कंठ है और आभ्यंतर प्रयत्न विवृत है। और तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम से जिनका आस यानी उच्चारण स्थान और प्रयत्न यानी आभ्यंतर प्रयत्न समान हो, वो दोनों वर्ण परस्पर सवर्ण संज्ञक होते हैं। तो आ और आ सवर्णी है, उ और उ सवर्णी है, ई और ई सवर्णी है। पूछा गया था सवर्ण संज्ञा ना भवती, सवर्ण संज्ञा नहीं होती है, तो नहीं को भी लोग हाँ समझ करके गलत कर दिए, सब गुड़ गोबर कर दिए। ए और ऐ सही होगा। उन्नीस हजार लोगों में केवल इक्कीस प्रतिशत लोगों ने सही मारा है। इसी से आप देखिए, अक्सर वे प्रश्न जो आप गलत कर दे रहे हैं, इस कम्युनिटी पोस्ट को देखना और वोटिंग करना मत भूलिएगा। इनसे आपको परीक्षा में बहुत सारे सवाल मिलने वाले हैं, अथवा सवाल नहीं भी मिलने वाले हैं तो आपका कंफ्यूजन दूर होने वाला है। और अपना कंफ्यूजन दूर करें, प्रतिदिन शाम को सात बजे संस्कृत गंगा के कम्युनिटी पोस्ट पर जाके अपना वोट करें और सही वोट करें, थोड़ा देखें, समझें, सोचें, तब जाकर के उसको क्लियर करें। ऐसा नहीं कि हो गया चलते चलते कुछ भी मार दिए। ये कोई कपिल शर्मा का शो नहीं है मजा मजेदार कि आप जाएं कुछ भी कर दें। ग्यारह दिन पहले का पोस्ट है, उन्नीस हजार लोगों में से केवल इक्कीस प्रतिशत लोगों ने सही किया। अब ये देखो माहेश्वर सूत्राणि संति, ये तो बहुत सिंपल सा सवाल था, चार दिन पहले पूछा गया था, पंद्रह हजार लोगों ने वोट किया, इसमें अंठानवे प्रतिशत लोग सही उत्तर दिए। अब ये तो बहुत ही सरल सवाल है कि माहेश्वर सूत्र कितने हैं, फिर भी ये एक प्रतिशत लोग कौन है, ये एक प्रतिशत लोग कौन है पता नहीं, जो बीस और एकादश पे लगा दिए। पर ठीक है, इसको हम मान सकते हैं कि आपका बहुत हंड्रेड परसेंट योगदान सही था। तो माहेश्वर सूत्र कितने हैं, यदि इसको भी आप गलत लगा देते तो फिर हम चुल्लू भर पानी में डूब के हम ही मर जाते, आपको मरने को नहीं कहते। तो अच्छा हुआ कि आपने इज्जत रख ली। जब बहुत सारे क्वेश्चन गलत हो रहे थे तो हमको लगा भैया इनसे माहेश्वर सूत्र के संख्या पूछ ले, यही सही है। तो माहेश्वर सूत्राणाम, माहेश्वर सूत्राणि सन्ति चतुर्दश चौदह है, आ ई ऊण ऋ क ए ओंग ऐ औ च है वरट इत्यादि। अब देखिए झा जी, दो दिन पहले हमने पूछा कि भैया संस्कृत गंगा प्रश्नोत्तरी एक में छह मई दो हज़ार बाईस शुक्रवार शाम सात बजे पूछा गया, क्या पूछा गया? उपदेशस्य लक्षणम किम, उपदेशस्य लक्षणम किम। तो वरद राज ने उपदेश के संदर्भ में लिखा है हलंत्यम सूत्र की वृत्ति में कि उपदेश आद्योच्चारणम। क्या लिखा है?
तो उपदेशस्य लक्षणम किम, तो उपदेश का लक्षण हो गया आद्योच्चारण। तो ये 18% लोग तो लिख रहे हैं कि उपदेश आद्योच्चारण, 7400 लोगों ने वोट किया है, जिसमें उनहत्तर सिक्सटी नाइन परसेंट लोग गलत हैं, ये 10% लोग भी गलत हैं, ये 3% लोग भी गलत हैं। सही उत्तर है उपदेशा आद्योच्चारणम। हमने उपदेश के अंतर तो शिवसूत्र भी आ रहा है, धातु पाठ भी आ रहा है, प्रत्यय भी आ रहा है। वो तो ये बताया गया कि उपदेश के अंतर्गत किसको गिनेंगे, तब आपको बताया गया था धातु सूत्र गणोणादि वाक्य लिंगानुशासनम आगम प्रत्यादेशा उपदेशा प्रकीर्तिता। उपदेश कौन कौन है ये बताया गया, तो सब लोग धातु पाठ मार दिए। भैया हमने ये पूछा है ना कि उपदेशस्य लक्षणम किम, उपदेश की परिभाषा पूछी है, इन नहीं तो फिर ये उपदेश तो शिवसूत्र भी है, उपदेश तो धातु पाठ भी है, उपदेश तो प्रत्यय भी है, पर उपदेशस्य लक्षणम किम, उपदेशस्य परिभाषा, उपदेश की डिफिनीशन क्या है? धातु सूत्र गणोणादि, this is not definition. ये तो उपदेश क्या क्या है, उपदेश के अंतर्गत किसे गिना जाए, उपदेश के अंतर क्या आएगा, समझ में आया? तो उपदेशांतर्गत किम परिगणितम, के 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 परिगणिताः, तो धातु पाठ माहेश्वर सूत्राणि प्रत्ययाः आगम एते सर्वे परिगणिताः, किंतु लक्षणं किम? यदि एतादृशं प्रश्नः आगच्छति तर्हि भवतः भवताम् उत्तरम् आद्योच्चारणम् इत्येव भवेत्। किं महोदय? आद्योच्चारणमेव उपदेशः। वरदराजेन लिखितं, वरदराज ने लिखा कि भाई उपदेशः आद्योच्चारणम, उपदेशः आद्योच्चारणम। तो उपदेश क्या है, उपदेश का लक्षण क्या है, तो आपको यही आद्योच्चारण लिखना है। क्यों झा जी? तो ये ये स्थिति है। सोचिए, हम आपको नहीं कह रहे, हम ये कह रहे हैं कि संस्कृत में पढ़ाने के बाद जब लाइव क्लास में पढ़ाया गया, आप सबने पढ़ा, उन वीडियो को दस दस बीस बीस पच्चीस पच्चीस पचास पचास हजार लोग देख रहे हैं, और देखने के बाद पता नहीं वही वोट कर रहे हैं कि वोट करने कोई और आ रहा है। किसी ने कहा कि सर हम तो वोट नहीं किए, हमारी मम्मी ने मार दिया है। अरे यार, कम्युनिटी पोस्ट पढ़ते तुम हो, उत्तर तुम लगाओ, तुम अपनी बहनी से काहे लगवा रहे हो, अपने अम्मा से, पापा से, दोस्तों से क्यों उसका उत्तर टिपवा रहे हो? तो बेहतर होगा आप खुद पढ़ें और पढ़ने के बाद सही उत्तर दें। यहां पर देखिए केवल 18% लोगों ने राइट आंसर लगाया है, ये सफलता का रेशियो है। तो कितने लोग फार्म भर दिए ये मायने नहीं रखता। बारह बारह एक लाख दो लाख क्या दिक्कत है। अब उसी हिसाब से यदि इस प्रकार के प्रश्न आ गए तो 18% लोग सही उत्तर लगाएंगे, बाकी तो सब धातु पाठ मार रहे हैं, शिवसूत्र मार रहे हैं, प्रत्यय मार रहे हैं।
तो आप क्लियर रहिए। लाइन लिखी है उपदेशः आद्योच्चारणम। उपदेशः तो आद्योच्चारण ही उपदेश है। तो उपदेश का लक्षण पूछे, परिभाषा पूछे, डिफिनीशन पूछे तो आद्यो आद्यानाम उच्चारणम, पाणिनि पतंजलि कात्यायना नाम उच्चारणम। तो पाणिनि पतंजलि कात्यायन लोगों का प्रथम उच्चारण आदि उच्चारण ही उपदेश है। तो पूछा गया उपदेश का लक्षण क्या है, तो आद्योच्चारण उपदेश का लक्षण बताया गया, यही सही उत्तर लगाना चाहिए था ना। तो ये ये तो अभी छह मई का प्रश्न है, यानी एक दो दिन पहले का है, हो गया ना। तो मित्रों आज की कक्षा में इतना ही। मैं यह बताते हुए गौरवान्वित महसूस करता हूं खुद को कि आपके लिए प्रतिदिन 12 बजे की लाइव क्लास पूरी तरह से निःशुल्क है, फ्री है। उस वीडियो को देखना मत भूलिए। उसके बाद वो वीडियो दी जाती है, जो लोग ऑनलाइन क्लास लिए हैं आरपीएससी के लिए संस्कृत गंगा से, उनको ऐप में प्रोवाइड कराई जाती है। सारा मैटर और बहुत सारे प्रश्न क्वेश्चन आंसर बनाए जा रहे हैं आपके लिए। mishionrajasthan की किताब लिखी जा रही है। पूरी ताकत हम लोग इस बार राजस्थानी साथियों के लिए, जो राजस्थान में सेवाएं देना चाहते हैं, अपने सभी राजस्थान के साथियों को, जो जयपुर में है, जोधपुर में है या अजमेर में है, जहां कहीं भी राजस्थान की धरती में वीरों की धरती है, उस वीर वीरों की धरती में वीर पैदा होते हैं। और बहुत सारे संस्कृत जगत को समृद्ध किया है राजस्थान ने। तो आप ये मत भूलिए, उसी समृद्ध परंपरा को भट्ट मथुरानाथ शास्त्री की परंपरा के आप लोग हैं, देवर्षि कलानाथ शास्त्री की परंपरा के आप लोग हैं। तो जिन लोगों ने इतनी महनीयता से संस्कृत की सेवा की है, उसी के तो हम लोग बच्चे हैं, उसी पीढ़ी के तो लोग हैं, उसी परंपरा का तो हमें वहन करना है। तो ध्यान रखिए भाई, ये ये धरती में वीर पैदा हुए महाराणा प्रताप जैसे भी, और संस्कृत की धरती में संस्कृत की भी उपजाऊ धरती है राजस्थान। संस्कृत को बहुत दिया है राजस्थान ने। तो ए राजस्थान के हमारे साथियों, कम से कम ऐसे लल्लूगिरी मत किया करो कि आपको पता चले वो कहीं के भी हो, तो वो चाहे उत्तर प्रदेश के हो, मध्य प्रदेश के हो, बिहार के हो, झारखंड के हो। हमारे यहाँ संस्कृत गंगा में तो पूरा भारत है, झारखंड भी है, यहाँ बिहार भी है, उत्तर प्रदेश भी है, मध्य प्रदेश भी है, राजस्थान सारे लोग हैं। तो एक एक लोग प्रतिनिधि के रूप में हर स्टेट से हैं। जब मैं इस प्रकार की लाइव कक्षाएं लेता रहता हूं तो देखिए हमारे पास झारखंडी बैठे हैं, अमित झा जी बैठे हैं, मध्य प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के लोग बैठे हैं, मध्य प्रदेश के ब्रह्मा जी हैं, हर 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 राज्य से कम से कम एक एक दो दो लोग रहते हैं, ताकि हर जगह की संस्कृति, हर जगह का कल्चर हमें पता चल सके। और पूरा भारत वसुधैव कुटुंबकम को मानने वाले हम लोग, तो सारी वसुधा ही हमारा परिवार है। तो अब राजस्थान में आया और इस समय हम लोग खाली थे, तो मुझे लगा यार इस बार कुछ राजस्थानी के लिए किया जाए, राजस्थान में चला जाए, इसी बहाने हमें भी आने का मौका मिलेगा। हम तो दिन देख रहे हैं कि भाई कब जाने का अवसर मिले। तो बहुत बहुत धन्यवाद अपने सभी साथियों के लिए। कुछ मैटर बहुत जल्दी तैयार करेंगे mishionrajasthan, आपके लिए मॉडल पेपर भी तैयार हो रहे हैं, पुराने पेपर का हल भी आपके लिए तैयार हो रहा है, कैसे कैसे सवाल आ सकते हैं ऐसा मॉडल भी आपको दिया जाएगा, पूरा सिलेबस भी आपको पढ़ाएंगे, वीडियो, ऑडियो और मैटर, पीडीएफ, नोट्स, सब चीजें आपको बहुत जल्दी अवेलेबल करा रहे हैं। सारी टीम लगी। थोड़ा मई में थोड़ा ना ब्याह का ज्यादा हो जाता है, शादी ब्याह में लोग ज्यादा बिजी हैं, पूरी सब्जी खाने में ज्यादा बिजी हैं। जैसे हम लोग खाली होंगे पूरी ताकत लगा देंगे। हमारी कुछ टीम अभी अपने अन्य अन्य कार्यों में व्यस्त है, पर मुझे पूरी उम्मीद है कि मई के बाद आपको बहुत अच्छा मैटर मिलेगा। आज के लिए इतना ही, हम फिर नई वीडियो के साथ कल उपस्थित होंगे 12 बजे, ध्यान रखिएगा रोज 12 बजे फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमः संस्कृताय।